आप देख रहे हैं A to Z accounts Gyan. दोस्तों, आज के समय में पैसा कमाना कौन नहीं चाहता। हर कोई पैसे को कमाने के लिए दिन रात मेहनत करता है, लेकिन जब थोड़े थोड़े पैसे बचाने की बारी आती है तब हम सभी लोग बैंक में अपना अकाउंट ओपन करवाते हैं। उसके बाद हम और भी ज़्यादा मेहनत करते हैं और अपना खर्च निकाल कर जो हमसे बचता है उसको हम अपने अकाउंट में जमा करवाते हैं ताकि ज़रूरत के समय हमें वो पैसा काम आए। लेकिन जब हम बैंक में अपना अकाउंट खुलवाते हैं या फिर हम एटीएम में अपना पैसा निकालने जाते हैं तो हमें वहाँ पर ज़्यादातर अकाउंट टाइप में तीन ऑप्शन मिलते हैं, saving account, current account और तीसरा कैश क्रेडिट अकाउंट, जिसमें से ज़्यादातर लोग saving account या फिर Current account खुलवाते हैं। तो बहुत से लोग ये कंफ्यूज रहते हैं कि saving account और Current account में क्या डिफरेंस होता है। तो अगर आप एक बिजनेसमैन हैं या फिर आप अकाउंटेंट हैं या फिर आज के समय में आप एक आम इंसान भी हैं तो भी आपको यह पता होना चाहिए कि saving account और Current account में क्या डिफरेंस होता है। आज की वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। इस वीडियो में मैं आपको saving account और Current account में क्या डिफरेंस होता है इसकी पूरी जानकारी दूंगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखते रहिए। आगे बढ़ने से पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल के आइकन पर क्लिक कर दें। इससे मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच जाएगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि saving account क्या होता है। saving account जिसे हम बचत खाता भी कहते हैं, ये बैंक में एक ऐसा अकाउंट होता है जहां पर आप अपने बचाए हुए पैसों को थोड़ा-थोड़ा करके जमा कर सकते हैं। ये खाता एक आम आदमी के लिए बेहद फायदेमंद होता है, जहां पर आप अपने कमाए हुए पैसे से खर्चा चलाकर बचे हुए पैसों को saving account में जमा करा सकते हैं और saving account पर आप ब्याज भी प्राप्त कर सकते हैं। saving account पर ज़्यादातर बैंकों के द्वारा चार परसेंट से लेकर छः परसेंट ईयरली इंटरेस्ट दिया जाता है। Current account क्या होता है? Current account जिसे हम चालू खाता भी कहते हैं, जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है कि अभी फ़िलहाल जो चल रहा है, अगर आप ऐसा खाता चाहते हैं जहां पर पैसे का लेन देन रोजाना हर समय होता रहता है तो इसके लिए आप Current account का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह अकाउंट किसी कंपनी, पब्लिक इंटरप्राइजेज या फिर बिजनेसमैन के लिए होता है, जहां पर पैसे का लेन देन यानी ट्रांजैक्शन एक बड़े पैमाने पे होता है और ऐसे लोग Current account यानी चालू खाते का इस्तेमाल करते हैं। अब बात करते हैं कि saving account और Current account में क्या अंतर है। saving account आम लोगों के लिए बनाया जाता है जो अपने बचाए हुए पैसे को सेव करके रखना चाहते हैं, जिसमें उन्हें कुछ ब्याज मिले और ज़रूरत पड़ने पर कभी भी निकाल सकें। जबकि Current account बिजनेसमैन के लिए बनाया गया है यानी व्यापारियों के लिए बनाया गया है, जिससे पैसों का लेन देन रोजाना बड़े पैमाने पे होता है।
saving account एक आम इंसान जो सैलरी पे काम करता है या फिर जॉब करता है या फिर स्टूडेंट के लिए यह अकाउंट सही माना गया है, जबकि Current account किसी कंपनी, इंटरप्राइजेज या फिर बिजनेसमैन के लिए सही माना जाता है। बचत खाते में आपको हर साल बैंक में ब्याज दिया जाता है। यह ब्याज चार परसेंट से लेकर छः परसेंट के बीच ईयरली हो सकता है, जबकि चालू खाते में Current account में आपको किसी तरह का कोई भी ब्याज इंटरेस्ट नहीं मिलता। saving account और Current account में एक और बड़ा अंतर यह है कि saving account में ट्रांजैक्शन की लिमिट होती है, आप उसमें कुछ लिमिट के हिसाब से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, जबकि Current account में ट्रांजैक्शन की कोई लिमिट नहीं होती, आप उसमें जितनी भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बड़े पैमाने पर पैसों का लेन देन होता है। saving account और Current account में एक और अंतर यह है कि saving account में आपको मिनिमम बैलेंस जो आपने न्यूनतम राशि को मेंटेन करना होता है वो कम होती है, जबकि Current account में यह राशि काफ़ी ज़्यादा होती है। बहुत से बैंकों में Current account के लिए न्यूनतम राशि पच्चीस हज़ार के करीब होती है, जबकि saving account के लिए सरकारी बैंकों में एक हज़ार, जबकि प्राइवेट बैंकों में यह पाँच हज़ार के करीब होती है। तो ये थे बड़े अंतर सेविंग और Current account में। उम्मीद करता हूँ अब आपको सेविंग और Current account में डिफरेंस का पता चल गया होगा। इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी Querry है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।